दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल में। आज के वीडियो में हम लेकर आए हैं महत्वपूर्ण क्वेश्चन आंसर एक, तो सभी लोग आ जाइएगा। अगर आप चैनल पर पहली बार आए तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, वीडियो को लाइक कर लें और ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को शेयर करें। आज का अपने यहाँ पर फर्स्ट क्वेश्चन क्या पूछा गया है देख लेते हैं, जुड़ जाइएगा सभी लोग। नेता नहीं नागरिक चाहिए निबंध के रचनाकार कौन है बताइएगा। क्वेश्चन नंबर इक्यावन है और इक्यावन में आप सभी का क्या होगा सही आंसर। नेता नहीं नागरिक चाहिए निबंध किनका माना जाता है? चार विकल्प आपके यहाँ पर दिए गए हैं, सभी लोग आंसर कमेंट में बताते जाएंगे। तो आप सभी का यहाँ पर सही आंसर आ रहा है कि ये दिनकर जी का निबंध माना जाता है। किनका? दिनकर जी जो हैं उन्हीं का ये निबंध माना जाता है, नेता नहीं नागरिक चाहिए। सी वाला विकल्प जो है वह आपका इक्यावन में सही आंसर होगा। अगला क्वेश्चन देखिए, मानक देवनागरी वर्णमाला किस वर्ष में प्रकाशित हुई थी? उन्नीस सौ छियासठ में, बासठ में, तिरसठ में, उन्नीस सौ पैंसठ में। तो क्वेश्चन नंबर बावन आपसे यहाँ पर पूछा गया है, मानक देवनागरी वर्णमाला जो है किस वर्ष प्रकाशित हुई? तो बावन में आप सभी का यहाँ पर सही आंसर आ रहा है। क्या आ रहा है सही आंसर? बावन में आपका विकल्प नंबर एक सही आंसर होगा। ये उन्नीस सौ छियासठ आपका सही आंसर है। उन्नीस सौ छियासठ आपका सही आंसर। आनंद जी, लवली जी, तनु जी, उन्नीस सौ छियासठ आपका सही आंसर होगा। अनवी जी, क्वेश्चन नंबर आपसे यहाँ पर पूछा है काबा और कर, करबला तिरपनवा क्वेश्चन है, इसके रचनाकार कौन है? तिरपन में आपको चयन करना है। मैथिली शरण गुप्त हैं, सियाराम शरण गुप्त हैं, प्रसाद हैं, अज्ञेय हैं। तो तिरपन में आप सभी का क्या होगा सही आंसर? काबा और करबला के रचनाकार बताना है। तो तिरपनवा क्वेश्चन यहाँ पर पूछा गया है और आप सभी का सही आंसर आ रहा है कि विकल्प नंबर एक जो है वह यहाँ पर क्या होगा सही आंसर। कौन माने जाते हैं काबा और करबला की रचनाकार बताना है, बताइएगा। महत्वपूर्ण क्वेश्चन यहाँ पर पूछा गया है, चयन कीजिएगा। चार विकल्प आपके दिए गए हैं। काबा और करबला के रचनाकार कौन हैं? तो आप सभी का यहाँ पर सही आंसर है मैथिली शरण गुप्त आपका विकल्प नंबर एक सही आंसर होगा। विकल्प नंबर एक जिन्होंने भी चयन किया है मैथिली शरण गुप्त, उनका सही आंसर है। अगला क्वेश्चन देखिए, जैनेन्द्र पर किन महान व्यक्तियों का प्रभाव माना जाता है? भाई महान व्यक्ति बताना है शरत चंद्र और टैगोर जी, देव और तुलसीदास जी, नेहरू और गांधी जी, श्रीधर श्रीधर पाठक और दिनकर जी। क्वेश्चन नंबर चौवन में आप सभी लोग चयन करिएगा।
हाँ आनंद जी, तो क्या हो, होगा सही आंसर? प्रेमचंद पर किन महान कवियों का प्रभाव माना जाता है? तो आप सभी का चौवन में सही आंसर आ रहा है शरत चंद्र और टैगोर जी, आप सभी का सही आंसर होगा। विकल्प नंबर ये जो है वह आप सभी का यहाँ पर सही आंसर होगा। अगला क्वेश्चन देखिए, प्रकाश और परछाइयां किस प्रकार का संग्रह है बताइएगा। कहानी है, नाटक है, काव्य है या फिर एकांकी है? चार विकल्प आपके हैं, इनमें से आपको बताना है क्या होगा सही आंसर, चयन कीजिएगा। महत्वपूर्ण क्वेश्चन यहाँ पर पूछा गया है। और प्रकाश और परछाइयां किस प्रकार का संग्रह माना जाता है? पचपन में सभी लोग बता रहे हैं कि ये तो माना जाता है एकांकी माना जाता है। बी वाला विकल्प आप सभी का यहाँ पर सही आंसर होगा। बी वाला विकल्प एकांकी आपका सही आंसर है। हरिवंश राय बच्चन भारत सरकार के विदेश विभाग में हिंदी विशेषज्ञ कब बनी, कब बने थे ये आपको बताना, 1930 में, 1950 में, 1940 या 1955 में। छप्पनवा क्वेश्चन यहाँ पर पूछा गया है। छप्पन में आप सभी का क्या होगा सही आंसर? सलोनी जी बताइएगा। महत्वपूर्ण क्वेश्चन यहाँ पर दिया गया है। हरिवंश राय बच्चन भारत सरकार के विदेश विभाग में हिंदी विशेषज्ञ कब बनी? तो छप्पन में आप सभी का डी सही आंसर होगा 1955 में। 1955 आपका यहाँ पर सही आंसर है। विकल्प नंबर चार जिन्होंने भी चयन किया है उनका यहाँ पर सही आंसर होगा 1955 में। राम जी की चींटी राम जी का शेर किस प्रकार का संग्रह है बताइए। राम जी की चींटी और राम जी का शेर किस प्रकार का संग्रह माना जाता है? ये किन की रचना मानी जाती है, पूछी जाती है रचना, महत्वपूर्ण रचना निबंध है, कहानी है, नाटक है, उपन्यास है। तो संतावन में आप सभी का सही आंसर आ रहा है कि ये जो है क्या है, राम जी की चींटी राम जी का शेर किस प्रकार का संग्रह है? निबंध संग्रह माना जाता है। <coughs> निबंध संग्रह विकल्प नंबर एक आप सभी का यहाँ पर सही आंसर होगा। निबंध संग्रह जिन्होंने भी चयन किया है उनका सही आंसर यहाँ पर होगा। बिल्कुल सही, बहुत बढ़िया। किन का माना जाता है कमेंट में लिखेंगे। क्षण बोले कण मुस्काए के रचनाकार कौन है? अंठावन में बताने कन्हैयालाल मिश्र हैं, धर्मवीर भारती हैं, अज्ञेय हैं, विष्णु प्रभाकर हैं। राम यहाँ पर बताना क्षण बोले कण मुस्काए। अंठावनवा क्वेश्चन यहाँ पर दिया गया है और अंठावन में आप सभी का सही आंसर आ रहा है। क्या आ रहा है सही आंसर? चयन कीजिएगा, महत्वपूर्ण क्वेश्चन है। विकल्प नंबर एक आपका सही आंसर होगा कन्हैया लाल मिश्र प्रभाकर। कन्हैया लाल मिश्र प्रभाकर जो है उन्हीं की रचना मानी जाती है क्षण बोले कण मुस्काए। बिल्कुल सही। अगला क्वेश्चन यहाँ पर देखिएगा, रथ के पहिए किस प्रकार का उपन्यास माना जाता है? किस प्रकार का उपन्यास है ये पूछा है। सामाजिक है, आंचलिक है, ऐतिहासिक है, साम्यवादी है। उनसठ में आपको चयन करना है। उनसठ में आप सभी का क्या होगा सही आंसर?
रथ के पहिए किस प्रकार का उपन्यास माना जाता है? और उनसठ में आप सभी का सही आंसर आ रहा है, ये माना जाता है सामाजिक। किस प्रकार का उपन्यास है? सामाजिक उपन्यास माना जाता है। विकल्प नंबर एक आप सभी का यहाँ पर सही आंसर होगा। अगला क्वेश्चन यहाँ पर देखिएगा, टेढ़े मेढ़े रास्ते किस प्रकार का संग्रह है? टेढ़े मेढ़े रास्ते नाटक माना जाता है, एकांकी है, निबंध है, उपन्यास है। ये चार विकल्प आपके यहाँ पर दिए गए हैं। क्वेश्चन महत्वपूर्ण है और आप सभी का यहाँ पर सही आंसर आ रहा है टेढ़े मेढ़े रास्ते किस प्रकार का संग्रह माना जाता है? साठ में आपसे पूछा गया है तो आप सभी का <coughs> सही आंसर होगा विकल्प नंबर श्रीकांत जी क्या है सही आंसर? ये माना जाता है उपन्यास। क्या माना जाता है? उपन्यास जो है उपन्यास विधा की रचना मानी जाती है। किन की रचना है? टेढ़े मेढ़े रास्ते भगवती चरण वर्मा आपका सही आंसर होगा, उन्हीं की रचना मानी जाती है। सप्तरश्मि एकांकी नाटक के रचनाकार कौन है? इकसठ में आपको चयन करना है। सेठ गोविंद दास हैं, उदय शंकर भट्ट हैं, उपेंद्रनाथ अश्क हैं, प्रेमचंद हैं। इकसठ में आपको चयन करना है, क्या होगा सही आंसर? चयन कीजिएगा। इकसठवा क्वेश्चन महत्वपूर्ण क्वेश्चन है कि सप्तरश्मि एकांकी नाटक के रचनाकार कौन माने जाते हैं? और आप सभी का यहाँ पर सही आंसर होगा विकल्प नंबर एक सेठ गोविंद दास आपका यहाँ पर सही आंसर है। कौन माने जाते हैं? सेठ गोविंद दास की महत्वपूर्ण प्रसिद्ध रचना मानी जाती है। विकल्प नंबर एक जो है वह आप सभी का यहाँ पर सही आंसर होगा। द्वापर खंड काव्य के रचनाकार कौन है? क्वेश्चन नंबर बासठ आपसे यहाँ पर पूछा है। निराला है, प्रसाद है, मैथिली शरण गुप्त है, रामकुमार वर्मा है। बासठवा क्वेश्चन यहाँ पर पूछा गया है और बासठ में आप सभी का क्या होगा सही आंसर? द्वापर खंड काव्य के रचयिता कौन माने जाते हैं? तो बासठ में आप सभी का सी सही आंसर है, मैथिली शरण गुप्त आप सभी का सही आंसर होगा। मैथिली शरण गुप्त इसके रचनाकार माने जाते हैं द्वापर के। विकल्प नंबर आप सभी लोगों ने सी बताया है, जिन्होंने भी सी चयन किया है उनका यहाँ पर सही आंसर है। अगला क्वेश्चन देखिएगा, त्रिधारा काव्य के रचनाकार कौन है? क्वेश्चन नंबर तिरसठ आपसे पूछा गया है। वियोगी हरि का है, सुभद्रा कुमारी चौहान या फिर दिनकर या फिर अज्ञेय, किन की रचना मानी जाती है? त्रिधारा बताना है, बताइए। क्वेश्चन महत्वपूर्ण है। तिरसठवा क्वेश्चन आपसे यहाँ पर पूछा गया है और तिरसठ में आप सभी का सही आंसर होगा त्रिधारा जो है सुभद्रा कुमारी चौहान जी जो हैं, सुभद्रा कुमारी चौहान उन्हीं की रचना मानी जाती है। कौन सी? त्रिधारा, जो कि बहुत ही महत्वपूर्ण प्रसिद्ध रचना मानी जाती है। अगला क्वेश्चन यहाँ पर क्या पूछा गया है देखिएगा, क्वेश्चन नंबर आपसे चौसठ पूछा गया है, बंद गली का आखिरी मकान किस प्रकार का संग्रह है? ये कहानी है, निबंध है, एकांकी है, काव्य है, ये चार विकल्प आपके दिए गए हैं। चौसठवां क्वेश्चन यहाँ पर पूछा गया है और बंद गली का आखिरी मकान पूछा गया है आपसे, बताइएगा किस प्रकार का संग्रह है। चौसठ में आपके लिए <coughs> चयन करना है तो आप सभी का सही आंसर आ रहा है। ये माना जाता है संजू जी, ये मानी जाती है कहानी विधा की रचना। कहानी आप सभी का सही आंसर होगा। बंद गली का आखिरी मकान ये कहानी मानी जाती है। अभी किन की कहानी मानी जाती है कमेंट में लिखना है आपके लिए। क्वेश्चन नंबर पैंसठ यहाँ पर देखिएगा, आजीविका साधक हिंदी के रचनाकार कौन माने जाते हैं? पूरन चंद्र टंडन है, महेश चंद्र गुप्त हैं, कैलाश चंद्र भाटिया हैं, कृष्ण कुमार हैं, कौन माने जाते हैं बताइए। पैंसठवां क्वेश्चन है, आजीविका साधक हिंदी के रचनाकार कौन माने जाते हैं? चयन करना है सभी के लिए। और पैंसठ में आप सभी का सही आंसर आ रहा है विकल्प नंबर एक, यानी कि पूरन चंद्र टंडन आप सभी का यहाँ पर सही आंसर होगा। पूरन चंद्र टंडन जिन्होंने ये वाला विकल्प चयन किया है उनका यहाँ पर सही आंसर होगा। बहुत बढ़िया। अगला क्वेश्चन यहाँ पर देखिएगा, क्वेश्चन नंबर आपसे यहाँ पर पूछा गया है, ब्रह्मपुत्र की मोर्चाबंदी किस प्रकार का संग्रह है ये बताइए शांतनु जी, क्या होगा सही आंसर? यह क्वेश्चन महत्वपूर्ण है। ब्रह्मपुत्र की मोर्चेबंदी ये माना जाता है, क्या माना जाता है? निबंध, उपन्यास, नाटक, कहानी, ये चार विकल्प आपके यहाँ पर दिए गए हैं। छियासठवां क्वेश्चन है और छियासठ में आप सभी का सही आंसर आ रहा है कि ये, ये जो है निबंध माना जाता है। निबंध आपका सही आंसर है, विकल्प नंबर बी जिन्होंने भी चयन किया है उनका यहाँ पर सही आंसर होगा। निबंध आप सभी का सही आंसर है, बी वाला विकल्प होगा सही आंसर, ब्रह्मपुत्र की मोर्चेबंदी। अगला क्वेश्चन यहाँ पर देखिएगा, क्वेश्चन नंबर सड़सठ पूछा है, जिए तो ऐसे जिए, ये रिपोर्ताज किनका माना जाता है? इसके रचनाकार कौन माने जाते हैं? मन्नू भंडारी हैं, कमलेश्वर हैं, धर्मवीर भारती हैं, कन्हैया लाल मिश्र प्रभाकर हैं। जिए तो ऐसे जिए, सुमित जी क्या होगा इसका सही आंसर? सड़सठवां क्वेश्चन आपसे पूछा गया है। हेमलता जी, मनीष जी, तो आप सभी का यहाँ पर सही आंसर आ रहा है। जिए तो ऐसे जिए ये रचना मानी जाती है किनकी? कन्हैया लाल मिश्र प्रभाकर जी की। कन्हैया लाल मिश्र प्रभाकर आपका यहाँ पर सही आंसर है। जिए तो ऐसे जिए, कैसे जिए? जैसे कन्हैया जी जीते थे, तो जिए तो ऐसे जिए कन्हैया जी के जैसे, तो कन्हैया से कन्हैया लाल मिश्र प्रभाकर आपका सही आंसर होगा। अगला क्वेश्चन यहाँ पर देखिएगा, क्वेश्चन नंबर देखिए यहाँ पर बारह एकांकी के रचनाकार कौन माने जाते हैं? अड़सठवां क्वेश्चन यहाँ पर पूछा गया है, बारह एकांकी दिनकर, विष्णु प्रभाकर, मोहन राकेश, डॉक्टर नरेंद्र शर्मा। अड़सठ में आपको चयन करना है और आपका यहाँ पर सही आंसर क्या होगा, चयन कीजिएगा। बारह एकांकी के रचनाकार कौन माने जाते हैं? तो आप सभी का यहाँ पर सही आंसर होगा, तो बिल्कुल मनीषा जी, लवली जी, विकल्प नंबर अड़सठ में आपका विकल्प नंबर जो बी है वह सही आंसर होगा, विष्णु प्रभाकर। विष्णु प्रभाकर आपका यहाँ पर सही आंसर होगा। विकल्प नंबर दो जो है वह आप सभी का सही आंसर है, विष्णु प्रभाकर सही आंसर होगा। कल्पना पत्रिका का संपादक कौन है? इनमें से आपको बताना है निराला, पंत, रामचंद्र शुक्ल या फिर भवानी प्रसाद मिश्र। बहुत बढ़िया श्वेता जी, चयन कीजिएगा, लाइक भी करते जाइएगा जिन्होंने अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया है, लाइक अवश्य कर लेंगे। महत्वपूर्ण क्वेश्चन यहाँ पर दिया गया है और आप सभी का यहाँ पर सही आंसर आ रहा है। कल्पना पत्रिका के संपादक पूछा गया है और डी वाला विकल्प आपका सही आंसर होगा, भवानी प्रसाद मिश्र। भवानी प्रसाद मिश्र आपका यहाँ पर विकल्प नंबर चार जो है वह आप सभी का यहाँ पर सही आंसर होगा। बहुत बढ़िया, बिल्कुल सही, भवानी प्रसाद मिश्र सही आंसर है। उन्नीस सौ ईस्वी से उन्नीस सौ बीस तक का साहित्य पर किस युग का प्रभाव रहा है? उन्नीस सौ से उन्नीस सौ बीस, आधुनिक युग, द्विवेदी युग, भारतेंदु युग या फिर छायावाद युग। सत्तरवा क्वेश्चन आपसे पूछा गया है और सत्तर में आप सभी का सही आंसर उन्नीस सौ बीस, उन्नीस सौ से उन्नीस सौ बीस, तो आप सभी का यहाँ पर सही आंसर है। बहुत सारे लोग भी बता रहे हैं यहाँ पर द्विवेदी युग लगा दीजिएगा सही आंसर, तो बिल्कुल सही लगा दिया विकल्प नंबर दो में आप सभी का सही आंसर द्विवेदी युग आपका यहाँ पर सही आंसर होगा। उन्नीस सौ से उन्नीस सौ बीस तक का जो साहित्य है वह द्विवेदी युग है। संदर्भ सर्वस्व किस प्रकार की रचना है? क्वेश्चन नंबर इकहत्तर में आपको बताना ये निबंध है, कहानी है, नाटक है, आलोचना है, ये चार विकल्प आपके दिए गए हैं। संदर्भ सर्वस्व जो है किस प्रकार की <coughs> रचना मानी जाती है, इकहत्तर में आपको बताना है, तो इकहत्तर में आप सभी का सही आंसर होगा निबंध माना जाता है। विकल्प नंबर एक आप सभी का सही आंसर होगा निबंध, जिन्होंने भी चयन किया है संदर्भ सर्वस्व, तो बिल्कुल सही आंसर होगा विकल्प नंबर एक आपका सही आंसर होगा। अगला क्वेश्चन यहाँ पर देखिएगा, क्वेश्चन नंबर आपसे पूछा गया है बहत्तरवां क्वेश्चन है, रामचरितमानस महाकाव्य की रचना का श्री गणेश कब हुआ? देखिए क्या पूछा है, श्री गणेश कब हुआ? पंद्रह सौ में, पंद्रह सौ चौहत्तर ईस्वी में, पंद्रह सौ नब्बे में या सोलह सौ ईस्वी में?
सभी के कमेंट यहाँ पर देखते जा रहे हैं, बहुत बढ़िया। लाइक अवश्य करते जाइएगा सभी लोग, बहुत सारे लोग लाइक नहीं कर रहे हैं अभी तक, तो सभी लोग जल्दी से लाइक कर लें। और आपका सही आंसर है बहत्तर में पंद्रह सौ चौहत्तर की रामचरितमानस महाकाव्य की रचना का श्री गणेश कब हुआ? तो पंद्रह सौ चौहत्तर आपका यहाँ पर सही आंसर होगा। विकल्प नंबर बी आप सभी का सही आंसर है। अगला क्वेश्चन यहाँ पर देखिएगा, भग्न मंदिर बन रहा है कविता के रचनाकार कौन है? श्रीधर पाठक हैं, दिनकर हैं, निराला हैं, महादेवी वर्मा है। क्वेश्चन नंबर तिहत्तर आपसे पूछा गया है, भग्न मंदिर बन रहा है कि रचनाकार कौन माने जाते हैं? और आप सभी का यहाँ पर तिहत्तर में सही आंसर होगा विकल्प नंबर क्या होगा सही आंसर? बी आपका यहाँ पर सही आंसर है, दिनकर आपका सही आंसर होगा। क्या है सही आंसर? दिनकर आपका बी वाला विकल्प सही आंसर है। भग्न मंदिर बन रहा है, दिन में बन रहा है, दिन में, दिन से दिनकर आपका सही आंसर होगा। अगला क्वेश्चन यहाँ पर देखिएगा दीपक जी, क्वेश्चन नंबर आपसे यहाँ पर 74 पूछा गया है, नंददास किस संप्रदाय के कवि थे? नंददास बताना है, कृष्ण संप्रदाय, राम संप्रदाय, नाथ संप्रदाय या फिर जैन संप्रदाय। और कवि गड़िया नंददास जड़िया, जड़िया उपाधि से इनको विभूषित किया गया था, जड़िया कवि की उपाधि से नंददास को। और इनके जो है प्रसिद्ध वो पंक्ति है और कवि गड़िया नंददास जड़िया, तो इनको जड़िया कवि कहा जाता है। किस संप्रदाय के कवि थे? क्वेश्चन महत्वपूर्ण है और आप सभी का सही आंसर है ये कृष्ण संप्रदाय के कवि थे। कृष्ण संप्रदाय आपका सही आंसर होगा, विकल्प नंबर एक आपका यहाँ पर सही आंसर है। अगला क्वेश्चन देखिए, कवि कर्तव्य निबंध के रचनाकार कौन माने जाते हैं? पचहत्तरवा क्वेश्चन है, जैनेन्द्र हैं, रेणु जी हैं, महावीर महादेव वर्मा हैं या फिर महावीर प्रसाद द्विवेदी हैं। और आप सभी का यहाँ पर सही और आप सभी का यहाँ पर सही आंसर है, क्या है सही आंसर? कवि कर्तव्य निबंध के रचनाकार माने जाते हैं महावीर प्रसाद द्विवेदी। महावीर प्रसाद द्विवेदी आपका सही आंसर है। कवि का कर्तव्य जो है सही से अच्छे से निभाया है किन्होंने? महावीर महावीर प्रसाद द्विवेदी ने। तो महावीर प्रसाद द्विवेदी आपका सही आंसर है। अगला क्वेश्चन यहाँ पर पूछा गया है, वेणुवन आलोचनात्मक काव्य के रचनाकार कौन है? वेणुवन। क्वेश्चन नंबर छिहत्तर आपसे यहाँ पर पूछा गया है और अंश जी छिहत्तर में आप सभी का सही आंसर आ रहा है। वेणुवन आलोचनात्मक काव्य रचना जो है किनकी मानी जाती है? तो आप सभी का यहाँ पर सही आंसर है छिहत्तर में विकल्प नंबर बी आपका सही आंसर है, दिनकर की रचना मानी जाती है। वेणु वन, वन में आपको कब जाना है? दिन में जाना है, दिन में। तो दिन से दिनकर और वन से वेणुवन, ये आलोचनात्मक रचना मानी जाती है दिनकर जी की। अगला क्वेश्चन देखिए, ज्येष्ठ का मध्यान्ह कविता किस काव्य संग्रह से ली गई है? पलासवन से, प्रिय प्रवास से, साकेत से, प्रभात फेरी से। सतहत्तर में आपके लिए चयन करना है और सतहत्तर में आप सभी का सही आंसर होगा, क्या होगा सही आंसर? ज्येष्ठ का मध्यान्ह कविता किस काव्य संग्रह से ली गई है? तो आप सभी का सही आंसर आ रहा है सतहत्तर में विकल्प नंबर एक आपका सही आंसर है पलासवन से। पलासवन आपका यहाँ पर सही आंसर होगा विकल्प नंबर एक, जिन्होंने भी यहाँ पर चयन किया है उनका यहाँ पर सही आंसर है, बिल्कुल सही। अगला क्वेश्चन यहाँ पर देखिएगा, केशव दास द्वारा रचित काव्य रामचंद्रिका, ये तो पूछी जाती है इसकी भाषा क्या है। सबसे पहले तो यही पूछा जाता है रामचंद्रिका किनकी रचना है? केशव दास की रचना है। इसकी भाषा की बात करें अवधि, ब्रज, सदुक्कड़ी, खड़ी बोली, तो आप सभी का यहाँ पर सही आंसर अठहत्तर में इसकी भाषा मानी जाती है ब्रज भाषा। क्या मानी जाती है? ब्रज भाषा। आपका बी वाला जो विकल्प है वह आप सभी का यहाँ पर सही आंसर होगा। विकल्प नंबर दो आप सभी का सही आंसर होगा। अगला क्वेश्चन यहाँ पर पूछा गया है, क्वेश्चन नंबर उन्यासी है, बिसाती कहानी के रचनाकार कौन है? उन्यासी में आपको चयन करना है, क्या होगा सही आंसर? प्रसाद हैं, पंत हैं, दिनकर हैं, कंचन दास हैं। तो उन्यासी का सही आंसर आ रहा है जो बिसाती कहानी है ये मानी जाती है किनकी? तो विकल्प नंबर एक आपका सही आंसर है, यानी कि प्रसाद आपका सही आंसर होगा। प्रसाद जी जो है उन्हीं की ये कहानी मानी जाती है बिसाती। विकल्प नंबर एक आपका सही आंसर है। मांगी रोटी मिला पत्थर ये निबंध माना जाता है, किनका निबंध माना जाता है ये आपके लिए चयन करना है, बताइए संदीप जी। मांगी रोटी मिला पत्थर ये निबंध के रचनाकार कौन माने जाते हैं? अगर पूछा जाता मांगी रोटी मिला पत्थर ये किस विधा की रचना है, निबंध माना जाता है और किनका निबंध माना जाता है? तो मांगी रोटी मिला पत्थर, तो पत्थर का क्या होता है? प्रताप होता है। प्रताप से प्रताप नारायण मिश्र आपका सही आंसर है। बी वाला विकल्प आपका सही आंसर है। पत्र प्रबंध काव्य के रचनाकार कौन है? क्वेश्चन नंबर इक्यासी है, मैथिली शरण गुप्त हैं, रत्नाकर हैं, घनानंद हैं, श्रीधर पाठक हैं। तो इक्यासी में आप सभी का सही आंसर आ रहा है पत्र प्रबंध काव्य के रचनाकार माने जाते हैं कौन?
तो आप सभी का यहाँ पर सही आंसर आ रहा है। हाँ मनीषा जी, इक्यासी में आपको बताने नई नई रचनाएं मिलेंगी आपके लिए पढ़ने के लिए। इक्यासी में आपका विकल्प नंबर एक होगा सही आंसर, मैथिली शरण गुप्त। पत्र प्रबंध काव्य के रचनाकार कौन माने जाते हैं? तो मैथिली शरण गुप्त जी माने जाते हैं। विकल्प नंबर आपका यहाँ पर एक जो है वह सही आंसर होगा। अगला क्वेश्चन यहाँ पर देखिएगा, नूरी, नूरी कहानी के रचनाकार कौन है? नूरी कहानी है एक, नूरी कहानी के रचनाकार बताना है। प्रसाद है, निराला है, अज्ञेय है, मोहन राकेश है। तो क्वेश्चन नंबर आपका यहाँ पर बयासी पूछा गया है और बयासी में आप सभी का सही आंसर आ रहा है कि नूरी रचना तो मानी जाती है किनकी, ये कहानी मानी जाती है प्रसाद जी की। नूरी को प्रसाद दो, तो प्रसाद से प्रसाद आपका जयशंकर प्रसाद और नूरी कहानी जो है कहानी विधा की रचना मानी जाती है जयशंकर प्रसाद की। विकल्प नंबर एक आपका यहाँ पर सही आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर आपसे यहाँ पर पूछा गया है तिरासीवा क्वेश्चन है, पृथ्वीराज की आंखें एकांकी के रचनाकार कौन है बताइएगा। बालकृष्ण शर्मा नवीन है, मोहन राकेश हैं, उदय शंकर भट्ट हैं, मोहन या फिर राम कुमार वर्मा हैं। तो पृथ्वीराज की आंखें पूछा गया है और तिरासीवें आप सभी का सही आंसर है रामकुमार वर्मा की रचना पूछी जाती है। महत्वपूर्ण क्वेश्चन यहाँ पर दिया गया है, पृथ्वीराज की आंखें रामकुमार वर्मा की रचना मानी जाती है। क्वेश्चन नंबर आपसे यहाँ पर पूछा गया है, आचार्य महावीर प्रसाद द्विवेदी जी का निम्न में से कौन सा निबंध है? कवि और कविता या यमलोक की यात्रा, श्यामा स्वप्न या फिर निराश क्यों? क्वेश्चन नंबर 84 में आपके लिए चयन करना है, सही आंसर क्या होगा चयन कीजिएगा। महत्वपूर्ण क्वेश्चन यहाँ पर पूछा है, महावीर प्रसाद द्विवेदी जी का कौन सा निबंध है, है पूछा गया है। तो चौरासी में आपका विकल्प नंबर एक सही आंसर है, कवि और कविता। कवि और कविता निबंध के रचनाकार महावीर प्रसाद द्विवेदी जी माने जाते हैं। विकल्प नंबर एक आपका यहाँ पर सही आंसर होगा। बहुत बढ़िया, बिल्कुल सही। आज पहली बार कविता जो है सर्वेश्वर दयाल सक्सेना के किस काव्य संग्रह में संकलित है? आज पहली बार पचासी में चयन कीजिएगा। बांस का पुल, एक सूनी नाव, कांट की घंटियां, गर्म हवाएं। पचासी में आपको चयन करना है, क्या होगा सही आंसर चयन कीजिएगा। महत्वपूर्ण क्वेश्चन है, आज पहली बार कविता सर्वेश्वर दयाल सक्सेना के किस काव्य संग्रह में संकलित है? तो सी वाला विकल्प आपका सही आंसर होगा। कांट की घंटियां आपका यहाँ पर सही आंसर है। कांट की घंटियां दीपक जी, श्वेता जी, सलोनी जी बिल्कुल सही। विकल्प नंबर आपका ए जो सी है वह सही आंसर होगा। ठुमरी बताना है, जो ठुमरी कहानी संग्रह है इसके रचनाकार कौन माने जाते हैं? छियासीवा क्वेश्चन है। दिनकर हैं, शिवपूजन सहाय हैं, रेणु जी हैं, बेनीपुरी जी हैं। तो छियासी में आप सभी का सही आंसर आ रहा है। ठुमरी बताना है, ठुमरी, ठुमरी ये जो रचना है, कहानी संग्रह है, इसके रचनाकार कौन माने जाते हैं? तो छियासी में आप सभी का सही आंसर है फणेश्वरनाथ रेणु, रेणु जी माने जाते हैं। विकल्प आपका जो सी है वह आप सभी का यहाँ पर सही आंसर होगा। बिल्कुल सही, विकल्प नंबर आपका यहाँ पर तीन सही आंसर है। आगे बढ़ते हैं। छायावाद ग्रंथ किस प्रकार की रचना है? छायावाद ग्रंथ जो है किस प्रकार की रचना मानी जाती है बताइएगा। ये काव्य ग्रंथ है या धार्मिक ग्रंथ है, आलोचनात्मक ग्रंथ है या नाटक ग्रंथ है? सतासी में आपके लिए चयन करना है और आप सभी का सही आंसर क्या होगा? लाइक अवश्य कर लीजिएगा, लाइक जिन्होंने अभी तक नहीं किया है, लाइक और शेयर कर दें वीडियो को। और छायावाद का ग्रंथ किस प्रकार की रचना है? तो सी सही आंसर है, आलोचनात्मक ग्रंथ माना जाता है। ए आलोचनात्मक ग्रंथ आप सभी का विकल्प नंबर एक आप सभी का सही आंसर है। बिल्कुल सही। अगला क्वेश्चन देखिएगा प्रमोद जी, हेमलता जी, ढोला मारूरा दोहा की भाषा बताना है। पाली है, प्राकृत है, ब्रजभाषा है, अपभ्रंश है। अट्ठासी में चयन कीजिएगा। अट्ठासी में आप सभी का क्या होगा सही आंसर? ढोला मारूरा दोहा की भाषा पूछा गया है और अट्ठासी में आप सभी का सही आंसर आ रहा है। इसकी भाषा मानी जाती है अपभ्रंश। क्या मानी जाती है गोलू जी? अपभ्रंश आप सभी का सही आंसर है। डी वाला विकल्प जो है वह आप सभी का सही आंसर है। ढोला मारूरा दोहा की भाषा अपभ्रंश है। बया का घोंसला उपन्यास के रचनाकार कौन है? क्वेश्चन नंबर नवासी आपसे यहाँ पर पूछा गया है। लक्ष्मी नारायण लाल हैं, कमलेश्वर हैं, निर्मल वर्मा हैं, राजेंद्र यादव हैं। बया का घोंसला उपन्यास के रचनाकार कौन माने जाते हैं? नवासी में आपको चयन करना है और नवासी में आप सभी का सही आंसर आ रहा है। श्रीकांत जी बहुत बढ़िया। बया का घोंसला उपन्यास के रचनाकार कौन माने जाते हैं? तो विकल्प नंबर एक सही आंसर है लक्ष्मी नारायण लाल। बया के घोंसले में लक्ष्मी निवास करती है तो लक्ष्मी से लक्ष्मी नारायण लाल आपका सही आंसर होगा। विकल्प नंबर एक आपका सही आंसर है। विद्यापति की पदावली का संपादन किया है निराला जी ने, बेनीपुरी जी ने, दिनकर जी ने, अज्ञेय जी ने। नब्बे में आप चयन कीजिएगा किन्होंने किया है।
विद्यापति की पदावली का संपादन। नब्बेवा क्वेश्चन है, महत्वपूर्ण है और आप सभी का यहाँ पर सही आंसर आ रहा है। हरीश जी बिल्कुल बहुत बढ़िया। तो विकल्प नंबर आपका विद्यापति की पदावली जो है इसका संपादन किया है किन्होंने? क्या होगा सही आंसर? विद्यापति की पदावली का संपादन किसने किया? तो रामवृक्ष बेनीपुरी आपका सही आंसर होगा। नब्बे में विकल्प नंबर बी जिन्होंने भी चयन किया है उनका यहाँ पर सही आंसर है रामवृक्ष बेनीपुरी। रामवृक्ष बेनीपुरी विकल्प नंबर दो होगा सही आंसर अंश जी। अगला क्वेश्चन देखिएगा, बापू की कुटिया में के रचनाकार कौन है? धर्मवीर भारती हैं, हजारी प्रसाद द्विवेदी हैं, श्री राम शर्मा हैं या बेनीपुरी हैं? बापू की कुटिया में के रचनाकार कौन माने जाते हैं? तो आप सभी का यहाँ पर सही आंसर आ रहा है क्वेश्चन नंबर 91 में विकल्प नंबर आपका यहाँ पर क्या होगा सही आंसर? 91 का सही आंसर चयन करना विवेक जी। बापू की कुटिया में के रचनाकार माने जाते हैं कौन? तो आपका यहाँ पर 91 में सही आंसर होगा डी वाला विकल्प है आपका यहाँ पर सही आंसर। बापू की कुटिया में के रचनाकार कौन है? तो आपका रामवृक्ष बेनीपुरी होगा सही आंसर। रामवृक्ष बेनीपुरी होगा डी वाला विकल्प सही आंसर। बिल्कुल सही, विकल्प नंबर चार आपका सही आंसर है। दिनकर जी का हिम्मत और जिंदगी निबंध किस निबंध संग्रह से लिया गया है बताइएगा। बानबे में आपको बताना है, मिट्टी की ओर या फिर अर्धनारीश्वर, रेती के फूल या फिर साहित्यमुखी। बानबे में आपके लिए चयन करना है दिनकर जी का हिम्मत और जिंदगी निबंध किस निबंध संग्रह से लिया गया है? तो बानबे में आपका सही आंसर आ रहा है सी यानी कि रेती के फूल आप सभी का यहाँ पर सही आंसर होगा। रेती के फूल सी वाला जो विकल्प है वह आप सभी का यहाँ पर सही आंसर है। हालावाद के प्रवर्तक कौन? हालावाद के प्रसाद हैं, अज्ञेय हैं, हरिवंश राय बच्चन है, धर्मवीर भारती हैं। तिरानबेवा क्वेश्चन यहाँ पर पूछा गया है और हालावाद के प्रवर्तक तो सभी के लिए पता ही है और सभी लोगों ने यहाँ पर सही आंसर बताया है कि हालावाद के प्रवर्तक हरिवंश राय बच्चन माने जाते हैं। लवली जी विकल्प नंबर सी जिन्होंने भी चयन किया है उनका यहाँ पर सही आंसर होगा। बहुत बढ़िया। अगला क्वेश्चन यहाँ पर देखिएगा, आप क्या हैं निबंध के निबंधकार कौन है? क्वेश्चन नंबर आपका 94 है। 94 में विष्णु प्रभाकर हैं, अस्क हैं, निराला जी हैं या फिर मोहन राकेश हैं।
आप क्या है, निबंध है ये, किनका निबंध माना जाता है, ये आपको चयन करना है। चौरानबेवा क्वेश्चन दिया गया है और चौरानबे में आप सभी का सही आंसर आ रहा है विकल्प नंबर एक यानी कि विष्णु प्रभाकर। विष्णु प्रभाकर आपका विकल्प नंबर एक आपका सही आंसर है। बहुत बढ़िया। अगला क्वेश्चन यहाँ पर देखिएगा, गोविंद्र शास्त्री जी अगला क्वेश्चन यहाँ पर दिया है, गांधी पंचशती किस प्रकार का संग्रह है बताइए। क्वेश्चन नंबर पंचानबे में लाइक कर लीजिएगा सभी लोग, बहुत सारे लोगों ने लाइक नहीं किया है अभी तक, लाइक कर लें सभी लोग एक बार। गांधी पंचशती किस प्रकार का संग्रह माना जाता है? महाकाव्य, खंडकाव्य, मुक्तक काव्य, गीति काव्य। तो आप सभी का यहाँ पर सही आंसर आ रहा है कि वह माना जाता है, क्या माना जाता है? खंडकाव्य माना जाता है। तो विकल्प नंबर बी वाला रिया जी बिल्कुल सही आंसर होगा। गांधी पंचशती एक खंड काव्य, विकल्प नंबर दो आप सभी का सही आंसर होगा। अगला क्वेश्चन यहाँ पर देखिएगा, नए पत्ते काव्य की रचना किस वर्ष हुई थी? 1930 में, 1940 में, 1940 में, 1960 में। तो छियानवेवा क्वेश्चन आपसे पूछा गया है, नए पत्ते जो काव्य रचना है तो इसकी रचना कब हुई थी, इसका रचनाकार बताना, रचना काल बताना है, क्या माना जाता है। छियानवेवा क्वेश्चन पूछा गया है और आप सभी का सही आंसर क्या होगा? तो क्वेश्चन नंबर छियानवे में आपका छियालीस सही आंसर होगा, उन्नीस सौ छियालीस आपका यहाँ पर सही आंसर है। विकल्प नंबर बी आप सभी का सही आंसर होगा। चतुरी चमार के रचनाकार कौन माने जाते हैं बताइए। चतुरी चमार के रचनाकार बताना है, सभी लोग चयन कीजिएगा और क्या होगा सही आंसर। और आप सभी का यहाँ पर सही आंसर होगा ए संतानवे में विकल्प नंबर एक सही आंसर है। निराला जी की रचना मानी जाती है, निराला आपका सही आंसर है। बयां का घोंसला के रचनाकार कौन है बताइए, क्या होगा सही आंसर हो। और आप सभी का यहाँ पर सही आंसर है तो आपका अंठानबे है, सॉरी अंठानबे में सी सही आंसर है, आंचलिक। ये बयां का घोंसला किस प्रकार का उपन्यास है ये पूछा है, आंचलिक आपका सही आंसर है। राजभाषा आयोग के प्रथम अध्यक्ष कौन थे ये बताना है, बताइए।
तो आप सभी का यहाँ पर सही आंसर है कि राजभाषा आयोग के प्रथम अध्यक्ष थे। निन्यानवे में चयन करना है, विकल्प नंबर आपका सही आंसर होगा बाल गंगाधर खेर आपका सही आंसर होगा। बीजी खेर आप सभी का सही आंसर है। सी वाला विकल्प जिन्होंने भी चयन किया है सही आंसर है। हिंदी साहित्य सम्मेलन के प्रथम अध्यक्ष कौन थे? तो हिंदी साहित्य सम्मेलन के बताना है प्रथम अध्यक्ष कौन थे? तो आप सभी का यहाँ पर सही आंसर है। तो सौ में आप सभी का बिल्कुल सही विकल्प नंबर डी वाला जो विकल्प है मदन मोहन मालवीय जी, वह आप सभी का सही आंसर होगा। मदन मोहन मालवीय आपका सही आंसर होगा, बिल्कुल सही। मदन मोहन मालवीय जी प्रथम अध्यक्ष थे हिंदी साहित्य सम्मेलन के। तो इस प्रकार के जो है महत्वपूर्ण क्वेश्चन आंसर थे आज की क्लास में। सभी लोग वीडियो को लाइक कर लें, चैनल को सब्सक्राइब कर लें और ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को शेयर करें। रोज आपकी ये क्लास होती है, इसी तरह से रोज आपके लिए जुड़ना है। और आपकी अगली जो क्लास है वह आपकी कब है? दस बजे रात्रि में हिंदी साहित्य की लाइव क्लास होती है, उससे सभी लोग जुड़िएगा। सभी के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। आज के वीडियो में बस इतना ही। इसी तरह के क्वेश्चन आंसर आपके लिए लाए जाते हैं, महत्वपूर्ण क्वेश्चन लाए जाते हैं, जिससे आपकी जो है बहुत ही बढ़िया प्रैक्टिस होती है। सभी के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। बिल्कुल सही, बहुत बढ़िया। इसी तरह से जुड़े रहिएगा इन क्लासों से, सभी क्लासों को अटेंड कीजिएगा और इसी तरह से आपके लिए प्रैक्टिस करवाई जाती है। बहुत बहुत धन्यवाद। मिलते हैं अगली क्लास में। सभी के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद।